दोस्तों दुकान नमर 69 के सामने लगता है ये धनिया और पोदीना का दुकान कई दुकानदा लगाते हैं आपको थोक पे भी मिल जाएगा और पर्चुन में भी मिल जाएगा यहाँ पे आज जो है शूपर क्या पोदी पोट का रेट है 60 रुपए, 70 रुपए, सूपर क्याल्टी में ह complètement हलके में है, 20 रुपए से लेकर के 40 रुपए तक, जैसा माल וैसादाम और पर्चुन में थोक रेट से पर्चुन का रेट 20 रुपे, 30 रुपे किलो पे उचा देखने को मिलेगा दोस्तों दुकान नमर 57 के सामने जो है आपको मिर्ची, अद्रक, लशन और निम्बू मिल जाएगा थोक में भी और पर्चुन में भी अजी सर, आज जो है थोक में ये पुराने वाला अध्रक बैंगलोर वाला किया रेट बिकरे हैं पच्पन से लेकर के साट रुपे, कम से कम कितना लेना पड़ेगा? कम से कम लेकर ना एककट लेना पड़ेगा? और निम्बू? लिंबू भी थोग DделES, ₹रलीटी कम से कम णुका कोईल्टी में? लिक मार्टी में डीरो्टी में क्या रैट्न हочь है ग Flame 3000 से चालिस ठक तीस से चालिस का बजयार्स है ऐ हुआजी जी लिस्टन? लिस्टन भी 60 से असी तक दानेवाला? हाद आने आवले हैं और हलके में हम होई 30 से 40 जो बारी को छोटे से इसका जो आता है हाँ जी मिर्ची तो वही जो कल के भी बजा रहें दोस्तों इंदोर वाला मिर्ची आज भी जो है सेम बजार देखने को मिला है कल भी 22 ले करके 25 का बजार था आज भी 22 का बजार सुपर कौ कालोरवाला उसका मार्किट है आज 25 से लेकर के 28 का मार्किट है चार-पांच रुपए तेज़ देखने को मिल लाज दोस्तो आज जो है वैशे केसशबपूर मंडी के अंदर मिर्ची कम देखने को मिल रहा है जहां पे, कही जगे का मिर्ची रहता था जैसे बुल्डाना इंदोर और झता अ जयप्वार, भी आता था जयपूर दोस्तो मिट्टी वाला अर्भी मोटते साइज में आज का रेट है 9 रुपे 10 रुपे किलो और जो छोटे वाला आता है उसका रेट है 5 रुपे 6 रुपे किलो कम से कम एक कट्टा लेना पड़ेगा वजन निकलेगा 50 से 55 किलो दोस्तो लूस पैकिंग में करेट वाला शिमला मिर्च इसका रेट है आज का 18 से 20 रुपे किलो इसमें वजन निकलता है 12 से 15 किलो थोड़ा अलका क्वाल्टी में है दोस्तो पिठा कद्दू आज का रेट है 10 रुपे किलो कम से कम एक पनी लेना पड़ेगा वजन निकलेगा 25 किलो के आसपास दोस्तो गीया मीडियम साइज का इसका रेट है 200 रुपे 2500 रुपे पनी वजन निकलता है 30 से 35 किलो दोस्तो बैग गन सूपर क्वाल्टी का आज का रेट है 20 रुपे किलो कम से कम एक कट्टा लेना पड़ेगा वजन निकलेगा 30 से 35 किलो दोस्तो दुकान नमर 34 किसी भी किसान या वैपारी को किसी भी तरह का सबजी भेजना हो अरा सबजी हो या कुछ भी अरे सबजी में कुछ भी हो चाहिए फुल गो भी पत्ता गो भी करेल लाख को इसा भी सबजी हो सब बेज देंगे और बेज करके payment देते है hand to hand किसान गारी के साथ भी आ सकता है या फिर वहाँ से बेज भी सकता है बेज करके account में पैसा मिल जाएगा वहाँ से बेजेंगे तो या गारी के साथ आएगे तो hand to hand पैसा मिल जाएगा दोस्तो मूली रात को जो बिका है सुपर क्वाल्टी में सोड़ा रुपए किलो सोला रुपए किलो और अभी जो है विक रहा है दस रुपए किलो दोस्तो पत्ता को भी आज का रेट है साथे छे सो रुपए ये वाला और वो जो देख रहे हो उसका रेट है साथे पान सो रुपए इसमें भरती 500 सारे 500 रुपे रेट है भरती निकलेगा आपका 50 से लेकर के 55 किलो इसमें भी और इसमें भी दोनों में 50 से 55 किलो भरती निकलेगा बेंगलोर वाला माल है दोस्तो सिमला वाला बीन्स सुपर क्वाल्टी का रेट है आज का 60 से लेकर के 65 रुपे और हलके का रेट है 40 रुपे 42 रुपे किलो और ये जो जूट के कटे में देख रहे हैं ये देरादुन वाला बीन्स है इसका भी रेट जो है 60 रुपे 65 रुपे सुपर क्वाल्टी का ह दोस्तो कमशक में एक कट्टा लेना पड़ेगा वजन रहेगा 30-32 किलो दोस्तो चाइना वाला सिमला मिर्ची इसके पेटी में वजन निकलता है 22 किलो आज का रेट है रात को भिका है 35 रुपए किलो और अभी जो भिक रहा है 28 रुपए किलो सुपर क्वाल्टिम है दोस्तो राजिस्थान वाला टिंडा रात को भिका है 28 रुपए 27 रुपए अभी भिक रहा है 25 रुपए किलो दोस्तो किसी भी किशान या वैपारी को माल भेजना हो हरा सबजी भेजना हो तो इस दुकान पे भेज सकते हैं कमिशन बेस का काम है माल बेच करके उसी टेम हेंटो हेंड पैसा किशान अगर माल के साथ आना चाहे तो माल के साथ भी आ सकता है उसी टेम माल बेच करके उसी टेम पैसा दिया जाएगा अगर माल के साथ नहीं आता है तो माल बेच करके अकाउंट में पैसा दिया जाएगा बांकि कोईसा भी सब् आज जो है सर के पास गवार और बैगन है अजी सर आज जो है गवार आपके पास च्यारेट कुछा सर गवार सुबबेचा थाइस रुपे गलो अब बिगरा रात के बठाइस रुपे पच्छी रुपे बढ़िया रेशाम सुपर क्वाल्टी और अभी सर मुटा है मुटा है मुटा वो बैगन बैगन पढ़िया साच रुपे थीस किलो वजन साथा रुपे कटा स्थी स्पर क्वाल्टी दोस्तो फुलगोवी लावल सी पित्थी वाला आज का रेट बिका है सुपर क्वाल्टी रात को बिखा है 35 से लेकर के चालिस रुपए किलो, वो हलके में बिखा है, वो हलके में बिख रहा है, दोस्तो, पचीस से लेकर के तीस रुपए किलो, दोस्तो, काट्टून में वदन निकलेगा, पचीस किलो, चब्विस किलो कम शेकम, दोस्तो, फुलगोबी राजिस्थान वाला, ये है तीन सो अधर करीखेराब्स है penso अधरी होगा नहीं कर्म ऐसे लिएक लिए यह and दोस्तो तोड़ी आज का रेट है 10 रूपए किलो वजन निकलेगा अब 22 ते 25 किलो और घिया मीडियम साइज वाला 300 रूपए पन्नी है 30 किलो 35 किलो निकलता है एक पन्नी में कम सकम एक पन्नी लेना पड़ेगा दोस्तो मीडियम साइज वाला भिंडी आज का रेट है 15 रूपए किलो और छोटे वाला भिंडी बारिक साइज का आता है उसका रेट है 18 रूपए 20 रूपए किलो पन्नी में निकलेगा वजन बिंडी के पन्नी में वजन निकलेगा 20 किलो 22 किलो दोस्तो आज जो है गाजर में बजार डाउन देखने को मिला चार रुपे कम से कम सूपर क्वाल्टी का गाजर जो कल भी खा था 22 रुपे किलो आज 18 रुपे किलो है वो हल्किया वाले का कोई रेट नहीं है 10 रुपे 12 रुपे 15 रुपे जो रेट बिग जाए दोस्तो कानपूर वाला करेला एकदम फ्रेश करेला इसका रेट है 15 रुपे किलो दोस्तो दुकान नमर 14 किसी भी किसान भाई या वैपारी को अगर माल भेजना हो तो भेज सकते हैं कोईसा भी हरी सबजी मिशान भेस्ते हैं माल माल भेज करके सब्सक्राइब महा से माल भी बेज सकता है खाते में पाएसा चला जाएगा लेकिन ओंड पैसा दिया जाएगा और बन की जो आज 200 इसल कर से लेंकर तकुन सासर राजिस्तान का यह राजिस्तान पुस्कार और ये श्मलामिर्च 3 lleva किलो थीज रूपए किलो भड़ा क्वाल्टि मैं सर यह सुपर यह सुपर में है अच्छा वह के क्वाल्टि वह बीश पंदरा और यह मुली सर ़ोली पंदर पर कुल और आपका दुकान नमबर और कोंटेक नमबर क्या रहे हैं सर। दोस्तो देशी खीड़ा बारिक साइज का इसका रेट है 10 रुपे किलो और जो मोटे वारा खीड़ा आता है देशी में उसका रेट है 4 रुपे 5 रुपे किलो कम से कम दोस्तो एक कट्टा लेना पड़ेगा वजन निकलेगा 50-55 किलो दोस्तो रत्तालू सूपर क्याल्टी का आज का रेट है 16 रुपे किलो दोस्तो आज जो है सर के पास दो गारिया है वाई एक देशी का एक बोंबे हैवरीट का बांकि आज का रेट बताएंगे सर सर लेके 220 रुपे अरंगाबाद शूपर क्वाल्टी साड़े 300-370 रुपे तक भी तक बिके हैं जो अच्षे क्वाल्टी है किसान का नुकसान नहीं हो रहा है क्योंकि किसान वहीं पे जो है अपना खरीदारी का माल देता है किसान कोई विक्री का माल नहीं देता है जो भी बाहर से दिल्ली माल आता है तकरीबन सब विक्री का नहीं होता है खरीदारी का माल होता है जो घाटा लगता है या तो ब्यापारी का लगता है या तो आड़तियों का लगता है जो अपना घाटा लगा के वहां से जो दलालों करते हैं और स folders ग्रीद ता सप्वर्ण करते हैं लॉकल मीपनि दो है विए नहीं दोबंक ठाटरी सो सचतों जो पारी को तीन सो गया डाई सो भी बेचना पड़ता है तो आड़ती ब्यापारी को दोनों फायदा हो जाता है और अगर माल एक दिन रुग गया डाई में जो गया तो सिधे नुकसान हो जाता है अगर तीस गाड़ी मंडी में लगती है तो कम से कम नो लाख रुपे का आड़तीयों या व्यापारियों को दोनों को नुकसान जहलना पड़ता है अगर बंबे टमाटर वाई साथ तीन सो पचास से लेके चार सो रुपे तक भीका हुआ है हमाचल से आता था वहां बारिश की करण जो है फदल पहले ही नश्ट हो गई इसलिए वहां का टमाटर खराब हो गया अगर कहीं का बचा आए तो वह पांसो शाड़े पांसो तक भीकता है अगर तो पानी बर गया तो माल हलका ही आएगा ना भाई साथ बाकि अब धन्यवाद आपका ठीक है माल भी चले लिए ना अगर वर बता दीजेगे एट नाइन टू नाइन फोर सिक्स तू अन तू अगर